सरपंच बनना और सरफ फॉर्म बनना और बन जाना एक अलग चीज है उस पद को पांट साल तक निभाना एक अलग चीज है अगर आपको लगता है कि आपके गाउं में कोई भी कंडिडेट ऐसा नहीं है जो मिदवार खड़े हैं उन में से अच्छा है या योग्य है या फिर वो आगे सरपंच बनने लाइक नहीं है उस केस में आप नोटा बटन दबाएं नोटा अगर जीता है तो आपके गाउं में सरपंच का इलक्षन दुबारा होगा यह जिम्मेवारी ने सरपंच की नहीं होती है बहुत सारे ओर भी लोग अगर जो गाउं में इलक्षन लेड़ लिया उसको सरपंच बोलना स्राट कर देते हैं तो उसकी कुछ जिमेदारी है अगर नहीं बना चाहे तो तब भी बहुत उपीद है इन में से कोई सरपंच जो है मैं यह बोलता हूं जिसकी आप इक वागा हुए गाउं के लोग है पात साल के लिए अगर आपने पदलिया है आपने स्विच्छा चे लिया है कि इसे ने आपको बोलाने आप लो गाउं समाज ने आपका समर्थन कर दिया पात साल होना चीए जो डोकुमेंट्स को प्रोपर तरिक्के से गोवर्मेंट के सामने अधिकारियों के सामने प्रजेंट करें कि देखो जी यह रिसोर्स है मेरे पास और आपको यह करना है और इस ऐसा विजनरी सरपंच होना चीए रही वागा आपने देखा उसमें को इतनी जवाबदारिया है तो यह हमें लेके चलनी पड़ेंगी सायरों को जवाबदार एक पंचयात बने सभी जवाबदार वोटर हों तो बिना भेदवाओ के बिना किसी के इर्ष्या के अपना एक योग्य उमेदार को मत दे मेरत यह कहना है सब लोग से शिक्षित बले होई ना शिक्षित का भी कोई क्राइटेरिया होगा बहुत निड्र युद्ध थोड़ी लडवाना है या निड्र की निर्विक की जरूत ने बात को बात के तरीके से कहने वड़ा होना चीए वो सोसल मेडिया पर एक पर चल रहा था कि जैसे ही चुनाव अनाउंस है उसके बाद पता चला कि हमारे अगल बगल में ही इतने निर्बिक निडल कर्मत योग है उमीद मनलों कलिडेट रहते हैं वो सारे गुणों इरक्षिन के टाइम पर निकल लगे बाहर आते हैं हलो फ्रेंड्स कैसे आप सभी मैं समसेर कोशे के इंडिया निउसमेंट पर आपके समक्सेक वर फिर से उपस्तित हूँ जैसा कि आप जानते हैं कि हरियाना के अंदर पंचायती चुनाव होने जा रहे हैं जल्द ही हैं कि यह जो गाउं है इस गाउं के अंदर काफी वोटर्स हैं क्योंकि कि गाउओं के विकास के लिए यहां पर एक चर्चा सुरू हूगी और इस चर्चा के बारे में मतलब में आप लोगों को बताओं तो चर्चा में हमारे साथ साथ बने वे हैं कुछ फोजी साथी हैं कुछ यहां के ग्रामिंट जो युवा साथी है वो हैं इनसे करेंगे बातचीत आप बने रहे हैं हमारे साथ इंडिया नियुस पाइंट पर स्वागत आपका इंडियुस पर बहुत बहुत दन्यवाद आपका दर्सकों को नाम बताए अपना मैं मन्जीत यादा हूं मेरा नाम है क्या कर शेलंग का रहने वाड़ा हूं मैं एर फोर्स में कारियरत हूं और आपके सभी दस्कों का मैं आज जोड़कर नमस्कार करता हूं कैसा सरपन्च चुन रहे हैं? अपने economic development को या social justice को कैसे अपने अपनान को प्रिपेर करे तो मेरा यह सबसे पहले माना जो भी कंडिडेट खड़े हुए हैं उनको पंचाहितिर एक्ट के बारे में पता होना ची उनको अपने पावर्स का पता होना ची अपने रेस्पोंसिबिलिटीज का पता होना ची यह अब दानेक चीजें लग बख कितने लोग खड़ें यहां पर जहां तक मेरा आइडिया है 11 नौमिनेशन हो चुके हैं अच्छा नौमिनेशन हो चुके हैं कुछ कवर फार्म भी हो सकती इसमें 11 तो फार्म है इन में से ब्लकु कवर फार्म एक दो लगे होंगे बट जैसे क कानौणी प्रकूर्चन लडेंगे तो अब हम मोटा मोटी बात करते हैं जैसे अब हर एक आदमी है वे बोलता है कि अच्छा अपना समाज अपना अपना अच्छां लगता है इस देश में सारी बाते मेरा देश मान तो मेरा गाव मान वारे बाते कब स्टार्ट होंगी मेरा मौटा सा सवाल यह पैस्मिरा देश मान तो ठीक है चाह्वों है यह दो देश का इबाट है तो मेरा मान से अगर गाहों मानों गया तो अगर और अब इस अब मानों सभी गव्यार वी इन वी पढ़ना चाहिए उसमें मोटे मोटे पांच्छे में आपको बता देता हूं किर्शी सुधार का यह भी सर्पंच की जिम्मेदारी सोसल जस्टीस अपस में बाईचारा गाउं में जो सैनिटेशन का काम है साब सफाई का है यह सब बेसिक चीज़े हैं यह हर एक आदमी को पता आदमी उम्मीद करता है वह ठीक है अभी अ हमारे देश के अब आपनीरवर भारत की बात और अब वह कैसे होगा वह शर्पंचों को पपली को बताना चीक्तों मेरा तो मेरे घाउं के वोटर सेंसे सबसे यही है कि आपके बास कोई शर्पंच आता है उसमें कोई बच्चा है एजुकेशन जो पढ़ने वड़ा है जो शिक्ष्या के चेतर में आया और जिसको क्योंकि आप मानके चलो कि हर एक आदमी हर एक गाउं में इतना अफोर्ड नहीं कर सकता है तो अभी मैं अपने गाउं की जैसे बात करूँ अब आत्म निर्भर गाउं की अगर मैंने बात शुरूगे तो उसके बारे में मोटा मोटी बता देता हूं हमारे गाउं की पंचैत में मेरा एक पर सलमाना है कि वह पचास अजार से रुपए लेके एक लाख रुपए तक की इंकम पर मन्स जनरेट कर सकती है अब जी आपने जैसे अपने इंट्र अधिकारी इस गाउं जे निकले हैं तो उसके बारे में उनको यह चीज सोचने चाहिए है कि हम जो एक कंटेंट लेकर रहे हैं हम जो सर्पन चुन रहे हैं अभी सुबह मैं अख़बार पढ़ते हुए देखूंगा जी मोटी जी ने यह कर दिया तो मैं उसको एक मिंट में हैं बहुत अच्छी बात है अच्छा और कुछ करेता है हां में बताना चाहरा था कि अभी सवाल ही आता कि भी पचास जार सेक लाख रुपे कैसे कमाया जाएंगे अब उसका एक मोटा से उधार्ण तमा को बता जाता हूं कभी मौका में ले दगाउंगे सर्पन्स जो प्र और कितना सोलीड वेस्ट एक दिन में निकलता हुगा अगर मैं मौटा मोटा मोटा मान के जो पांसो से साथ सो किलो अगर में किलो भी लेकर चलता हूं डेली का मेरे पास आता है तो जो मेरे गाउं में पंचायत की जमीन होती है हम उसका ईजली एक टेंडर प्रोसस कर सकते ह जो की होता है बहुत सारी पंचायतों ने करके दिखाए इवन राजस्तान में भी कई पंचायते हैं जो लोग डीप में जाएंगे तो उनने किया यह सोलीड वेस्ट अलग हो जाए हम उसको जगह देंगे आप बाई साब इसका मोटा मोटा है हम अपना एक सुरू का जो बिना करें तो पता नहीं लगेगा पहले साल तो तो वेस्ट अलग हो जाए उसका टेंडर हो जाए उसका चैक मिल जाए पंचायत के खाते में लग जाए चोटे मोटे नाली तूट गई कुछ वह तूट गया वह सारा सिस्टम आप महां से बतलो रिक कवर कर सकते हैं पैसा म इसको आने वाले समय में जब बंड जाते तो इन बातों का ध्यान रखना पड़ेगा एक तरीक का शर ने बता दिया है दूसर तरीक का बुस्तना पड़ेगा और भी बहुत सारे तरीक आपास तरीक के अमारे बास और भी बहुत है अगर को पुछेगा तो इससे भी बैटर और और तरिक्के हैं वहां कैसे पैसा बनाया जा सकता है अभी आपने देखा होगा स्टेंड पर हमारे पास इधर ना एक ग्राम पंचयाइद की जमीन पड़ी जो की ऑस्पिटल के पास में अगर उसको यूज नहीं करना चाहते तो पंचयाइद उससे प्रोजेक्ट भी कर सक सकते हैं क्या एक एक ची इपक्षेंज है चीट्वीजैंज का फरंट खाली है पी इनभी बैंक उसके आगे-क फ्रंट खरली है उसमें दुकान्य बढ़े लोगों सरपंच आप बन गए ना तो मुस्टली मैंने जो सुना है उसकी चीज़े के आते हैं मैं क्यों टैंशन लिए परियास तो आपको किसी ने बोला नहीं था आप सरपंच बनने के लिए आपका श्यूम का काम था तो आपको श्यूम इस चीज़ का इनिशेटिवी प्रूड़ती नहीं उनको यह बड़ा कंभी रमुद्दा है यह सराब होड़ा नहीं बड़ा एक पर बड़ा सेंसिटिव मामला होगे अभी मैं मोटा मोटी चलू तो मेरे गाउं में लगवगे मेरे गाउं में कहीं चुनाओं में आप उठा के देंगा कोई भी चुनाओं सब्सक्राइब तो नहीं है जिसकी जो रिक्वार्मेंट उसक्या अभी मैं तो बोलता हूँ कि जो बच्चे है पटने वाले उनको सरपन से आए कंडिडेट से जो भी आए उससे जिम्मिदारी तैकनि साब मेरे को ची लाइब्रेरी ना ठीक है हमारी रिक्वार्मेंट आज सब्सक्राइब तो उसमें अभी यह उनकी जिम्मारी है आप उन चीजों को कैसे बात करके कैसे मतलब उन चीजों को बढ़ावा दे सकते हैं तो कुछ मतलब विशेश बात तो यह है कि जैसे सराब हो गया यह इस तरह के जो अलग से कुछ पर लोबन होते और कास्टीजम की पर वह वोटिंग चले जाती है लेकिन विकास के नाम पर वोट नहीं करना सीख रहा हमारा वोट रही है जिम्मेदारी लेणी पड़ेगी आज नहीं तो कल लेनी पड़ेगी नहीं तो यह आप सरफ जो विकल गोमते हैं ना मेरा भारत महान जिन पे लिख़ा हुआ है वह द तो अगर यह गाउं का काम है गाउं के जिम्मेवारी है अगर हम जिम्मेवारी लें तो मेरे ख्याल से ऐसा कोई चीज नहीं हो सकते पहले साल कुछ अगले साल कुछ तो आप एक नई लाइन से हटके बाप करना आपने शुरू कर दिया है तो अगला जो भी इस चीज के उपर आएगा वह हमेशा यह सोचेगा मेरे को इन मुद्धों के बारें बात ने करने पहले वाड़ा निये मुद्धे किये हैं तो मैं सिर्फ और से डवल उनके यहां जैसा कि सर ने अभी जिकर भी क्या ए लाइबरेरी का तो ए लाइबरेरी की जो सुरुवात की गई दुशन चोटाला जो हमारे यहां की मुख्य मंतरी उनके माध्यम से एक अच्छा परियास किया गया लेकिन उन्होंने भी कहा था कि सभी ग्राम पंचाय तो कै करना चाहिए और लाइबरेरी जो है इस तरह हैं की हर गाहों में होनी चाहिए ताकि जो भी बच्चा पढ़ना चाहे वो इजली अपने गाहों के अंदर ही रहते विए पढ़ाई कर सके एक अच्छा परियास हम चाहेंगे कि जिस भी गाहों के अंदर अभी मतलब जैसे हम ट्यूटी भी हो जाती है तो ये लाइब्रेरी ओपन की जाएं ताकि यहां के जो बच्चे हैं वो शिक्षा के इस अधियार का इस्तिमाल करते हुए कामियाब उसके अच्छा एक और विशेश बात है मैंने दिखा हैं अलग अलग इवन सहरों के अंदर भी कि सरकारी जमीन प अधिए यहीं बैंब बोलने वड़ा था कि बनाना और समालना पहुत अलग लग चीजिशना कोई भी कुछ सक्ता नेकिन जिम्मेदार नीं कहीं वर्तमान पंचया इतखी कि बना आया तो सकता प्यछली पंचया इतने हो इस चीज़एम पंचया चनाव से जोड़ता हूँ अपना पर्सनल इंट्रेस्स छोड़के आपको पांच साल के लिए गाउं का प्रतिनिदितव कर रहे हैं जी बिल्कुल ठीक है आप कहीं भी जाओगे तो आपको आपको यह बोला जाएगा कि आप शेडंगाउं के शर्पंचो इसका मतलब यह होगा कि आप 10,000 लोगों को जा अपने पर्सनल इंट्रेस्ट को सेंटर में रखके किसी का बला नहीं होने वाड़ा ना होगा उमीद है इनमें से कोई शर्पंच जो है मैं यह बोलता हूं जिसकी आप एक वागाउं के लोग है आपस में सब सब को जानते हैं आप सब एजुकेशन की तरफ देखो ना एज सब्सक्राइब करें अभी उस बंदे का इससे पहले गाउं में क्या रोल रहा है हर बार जाके मतलब कि मैं नसे के साथ या नसे के साथ में है विरोध में वो चीज़े बट यह एक ही चीज क्यों अचाई जो आपने लाइब्रेरी वाला जिकर किया था दुस्याइन चोटा आराम से हो सकता है बट वही है एक नहीं मैं तो कहता हूं चार लाइब्रेरी बनानी चीज़ें अब क्या अच्छा करके जा रहे हो पीडिया याद रखेंगी वैसे तो काफी बाते होगी लेकिन अगर हम वैसे इसी दिबात करें कि आखिर एक सरपंच के अंदर कि किस तरह की लेडरिशिप क्वालिटी होनी चीए किस तरह का सरपंच जो हमारे दर्सक हैं वह अलग लग गाओं से भी हैं तो वह किस तरह का सरपंच अपने गाओं के लिए चुले यह जब आप किसी भी सरपंच के किसी भी कानेड़ेट गया आप बैनर देखते ना सब युद्ध थोड़ी लड़वाना है काम करवाना है या निडर के निर्विक की जरूतनी बात को बात के तरीके से कहने वड़ा होना चीए जैसे ही चुनाव अनाउंस वे उसके बाद पता चला कि हमारे अगल भगल में ही इतने निर्विक निडर कर्मत योग है उमीद में रहते हैं वह सारे गुणों इरक्षिन के टाइम पर निकल के बाहर आते हैं ठीक है और वह सिरब इसी तक सिंबन देता है यह चीज़े फाल पड़ने लिखने वाले साथ यह वह अपनी तेयार रखें बुजरुग अपनी रखें और कोई तमगा बच गया वो अपनी रखें पुछे भाई बता बताना पड़ेगा ना बताए तो बड़ा अच्छा सा उप्शन दे रखा नोट आगा दबाजा गया यह पर मेरे सवाल लोगे मुझे जवाब चाहिए स्टीस्फरेक्षन नहीं मेरा लेवल या मैं सटीसफाइब नहीं हो तो मुझे इस इसे इस इसे मिद्लों कि कोई लेना देना नहीं क्योंकि मुझे अपना भी तो बेनिफिट्स हो जना है ठीक है चलीए मैं एक नोटा का यहां पर जिकर वा तो उस case में आप nota यानि none of the above प्रेस कर सकते हैं अगर वो बटन जीत जाता है यानि चोथा candidate आपका nota हो गया अगर nota जीत जाता है तो जो तीन उमिदवार थे वो आयोग गोशित हो जाएंगे और वो चुनाव नहीं लड़ सकते और चुनाव आपके गाउं में दुबारा होग मतलब बात यह है कि आप पहली बार जब आप nota दबाएंगे और आपने उन आयोग गेवक्तियों को बार कर दिया तो उसके बाद आप अच्छे से समझदार है कि अगली बार जो फाइट में आएंगे और गाउं मतलब जो आयोग गेवक्तियों को नहीं चाता जाँ उनको ब हो गये हैं या फिर वो आगे सरपंच बने लाइक नहीं है उसकेस में आप नोटा बटन दबाएं नोटा अगर जीता है तो आपके गाउं में सरपंच का इलेक्शन दुबारा होगा इसमें एक चुरी चीज में यह जो नोटा वाड़े आपने बात की है यह आप इस चीज क आपके डूटी का है अभी नासिक में है अभी चुट्टी पर है यह अपने साथी भाई है इनसे भी आप इनके यूज होकर आप प्ली जागर लिजी क्या आपके आपके अभी उप्तर मंजीत ने बताया कि आम गाऊं में खुद इंकम जर्नेट कर सकते हैं तो उसके लिए एक विजनरी सरपंच का होना बहुत जरूरी है उस विजनरी सरपंच को यह पता होना चाइए कि प्यूरे डिस्टिक में जितने भी गोवर्मेंट की ग्रांट और Skem साथ यह उनको गाऊं में Implement करवाने के लिए आपकी लाइजणिंग आपके दिप्टी कमिशनर के साथ होने चाहिए क्योंकि आपका दिप्टी कमिशनर सारे प्रजेक्ट का डारीक्टर होता है रही बात हमारे गाऊं की कि हमारे गाओं के अंदर maximum resources हैं जैसे हमारे गाओं में पहाड़ी है उसके चारों तरफ इतनी जमीन है कि हम वह मैडिशन प्लांट लगा के लोगों की ड्यूटी लगा के रो सारा काम करवा सकते हैं जैसे इन्होंने सफाई वाली बात कही तो सफाई के लिए हमें कोई विशे लोगों को हम सब वोटरों को हम सब को individual responsibility लेनी पड़ेगी हम सब को जागरूक होना पड़ेगा कि हम पूछे कि आपने यह यह बजट है यह कहां यूटलाइज के इन लोगों को पैसा दिया उनसे क्या काम करवा है हमें एक्टिविस्ट होना पड़ेगा बट हो क्या राया ह है एक्चुली मैं सभी लोगों को आपके चैनल के मादम से जागरूक करना चाहता हूं कि हम accountability लेकर दूसरों की टांग खेचने की वजाए हम पूछें क्योंकि पैसा हमारा है वो किसी ना किसी सोर्स से वो पैसा जो गवर्मेंट हमें दे रही है वह हमारा ही है चाहिए उस लिए एक visionary educated सरपंच होना चाहिए जो documents को प्रोपर तरिक्के से government के सामने अधिकारियों के सामने प्रजेंट करें कि देखो जी यह resources है मेरे पास और आपको यह करना है और इस ऐसा visionary सरपंच होना चाहिए रही वात education की हमारे हां स्केंडरी स्कूल भी है और चीजे भी है तो मैं आपको एक time याद दिलाना चाहता हूं जब government लोगों को जागरूख करने के लिए गाओं में एक गाड़ी बेजते जिसमें वीडियो चलाते थे लोगों को जागरूख करते थे तो क्या वुश चीज का हम एक budget ले के क्यों ना हम यह अपने जो यूवा साती है यूवा बच्चे हैं जो पढ़ रहें उनकी केरियर काउंसलिंग के स्कूल में कहीं गाओं की और जो कॉमन जगह हैं वहां पर क्यों ना हम उनके लिए इस टाइप के केरियर गाइडेंस के श्वीर और वो और और वो और नाईज करवाएं ताकि बच्चों को आगे बढ़ने का होगा उसको होना चीए सब कुछ पता होना व्यवारी ज्यान होना चीए एक सवाल हम सब के लिए छोड़के जा रहे हैं सारी बाते बता दी कैसे पंचायत सक्षम बनेगी कैसे होगा बाकि उन लोगों को भी सोचने दे मेरा पर सनमाना दस नोकरिया गाम पंचाया दे सकती ह हैं दस नोकरियां दस नोकरियां मतलब कि आप मानों पांच जारुपए की नोकरी मिलती है साट जारुपए खर्चा हो गया और पंचेयत उसको खुद से फंड करेगी खुद की इंकम से पांच घर अगर दस लोगों को देते हो तो दस परिवार जुड़े हुए हैं ठीक है अगर एक बंदे को पांच जारुपए के आप नोकरी देते हो तो शाट जारुपए उसकी इंकम हो गई तो उसका चुला जनने का काम हो गया आज दस दिया कल पंदरा के बारे में सोचो ठीक है तो यह सवाल लगाना बंद करो अभी यह जितने आपस में टहां घिजने कर य यह परसनलाइडवाईस है ठीक है गावंबाकी समझदार है वो वोटर पूछेंगे अपनी चीज़ें एक और साथी बैठें इदर इनसे बात से चलते हैं जी कैसे बढ़नी चाहिए ग्राम पंचायत नमस्कार से प्रदीप मार नाम है और गाम सेड़ंग से यहीं है ग्राम पंचायत एक विकास सील होनी चाहिए अपने गाम के बारे में सोचे और वोटरों को जाग रुक होना बहुत जरूरी है अगर वोटर जाग रुक नहीं होगे तो मनमें उसका दबाव में बटन दबाएंगे और विकास तो दूर और आगे बनने के विज़ा पिछे ही जाए सब्सक्राइब में हरे के पास 2-4 किले से बत्ती नहीं रही है मैक्सिमम यही है और सभी चाहते हैं अब क्यों पढ़ाए जरूरी है तो वह अपने बच्छों को आगे बढ़ाने के लिए प्राइवेट स्कूल लों बेज रहे हैं और जो जितनी इंकम कर रहे हैं जमीन से उ सरकारी सकूल है उसमें सारे टीचर हैं या नहीं अच्छे से बढ़ा रहे हैं या नहीं है जरूरी जाके महीने 20 दिन में पर देख ले जो कम्या है जो अवसेक्ता है उसको पूरा किया जाए इसी के साथ साथ है आगे बढ़ने के लिए एक दो कोच होना बहुत जरूरी है तो अगर भार से आते हैं बढ़िया नहीं तो पंच्यात भी मनेज कर सकते एक दो कोच को इससे क्या होगा जो बच्चे है वो उनको आगे बढ़ने के लिए मुक्का मिल जाएगा और जो पंच्यात है वो गाम में पारक वगेरा हर वाड में तो नहीं लेकिन अपने महले मे चैर पांच वा ऐसे कर सकते पारक जिसमें बच्चे खेल सके उपन्जिम लगवा सकती है बच्चों के अगर सवस्त होंगे बच्चे तो देश आगे बढ़ेगा और अब एक मंजित भाई कह रहा था जैसे यह जो कब्जे वाली चीज है यह थोड़ा हागा खुद लगा दी निकलने बढ़ने में भी दिक्कत हो रही है यह खुद जागरुक होना पड़ेगा पंचात को तो है यह जागरुक लेकिन खुद भी अब वह एक पत्थर लगा दिया अपनी बढ़ती है ना तो आप खुद अपने बारनिक आगे से सफाई रखो उस पत्थर को ए जवाबदार एक पंच्यात बने सभी जवाबदार वोटर हो तो बिना भेदवाओं के बिना किसी के इर्श्या के अपना एक योग्य उमेदवार को मत दे मेरत यही कहना है तो वीडियो को यह है बागी विसेश बात ही कि सेलंग के अंदर हम बैटे थे और सेलंग के अदर अच्छी खासी हमारी हैल्दी चर्चा रही जिसमें फोजी भाई साथ में इदर एडवोकेट इदर किसान जय जवान जय किसान और शिक्षा की बात करी इन्होंने विकास की इन्होंने बात करी ग्राउंड लेवल पर काम होने चीज़ की बात करी खास तोर पर लाइबरीरी विशेश को इन्होंने समर्थन दिया ना ये किसी के विपक्स में बोले बस इनका बस एक उदेश्य है और ये होना भी चीए हर ग्राम पंचायत के अंदर हर वोटर का होना चीए कि जो पंचायत बने जैसा कि सर ने बताया जवाब दे ग्राम पंचायत बने और वो विकास वाई तभी जब मेरा गाउं मेरा देश मेरा गाउं जब महान होगा तो मेरा देश रिमान हो जाएगा बाकि आप क्या सोचते हैं किस परकार से हमारे गाउं की जो हालत है ये सुदर सकती है कमेंट बोक्स में कमेंट करके अवश्य बताएं वीडियो को ज्यादा से अवश् झाल झाल